आज का दिन इतिहास बन गया है यह दिन से क्रोना की लडाई में बड़ी कड़ी बनी है देश में एक साथ 12 से 14 वर्ष के बच्चों का वैक्सिनेशन सुरू होगा बिहार में कुल 56 लाग 26 जर बच्चों का वैक्सिनेशन होगा बच्चों के लिए खास बात यह होगी कि स्कुलों के साथ जहां भी इस्टेशन साइट होगी वहाँ औन स्पोर्ट इस्टेशन की सुब्धा दी जाएगी बिहार में 12 से 13 साल के बच्चों में बालकों की संक्या 14,28,000 है जबकि बलीकाओ की संक्या 13,89,000 है वही 13 से 14 बर्स के बर्ग में बालकों की संक्या 14,26,000 है जबकि बलीकाओ की संक्या 13,83,000 है राज्ये में स्वास्त भी भाग को कुल 12 से 14 बर्स के 56,26,000 बच्चों को वैक्सिनेशन का टार्गेट है 15 से 18 साल में 4.9 तीन लाख बच्चे पटना में जबकि 12 से 14 में 2.9 बच्चे है बच्चों को वैक्सिनेशन को लेकर अधिकारियों का कहना है कि 15 से 18 की तरह ही 12 वर्स वालों का भी टिका करण होगा पटना में 2,40,000 डोज वैक्सिन भी आ गई है लगभग 80% के लिए पहली डोज आ गई है जीला प्रतिरिक्षन पतादिगारी डॉक्टर SP बिनायक का कहना है कि वह पूरी तरह से तयार है वैक्सिनेशन की प्रकिरिया कोवीन पोर्टल या अरोगे सेत्व एप से पूरी होगी दोनों माध्यम से रेजिस्टेशन कर सकते हैं रेजिस्टेशन के लिए लिए लिंक statpsselfregistration.covin.gov.in portal पर रेजिस्टेशन का विकल्प चुने इसके बाद मुबाइल नमबर दर्च करना होगा इसके बाद समंधित मुबाइल नमबर पर OTP आएगी उससे दर्च करना होगा मुबाइल नमबर पर OTP को समिट करते ही नया पेज खुलेगा इस पेज पर डिटेल भरना होगा इसमें कोई एक बिकल्प चुन ID नमबर डालना होगा फिर नाम, चेंडर और जर्मतिती भरना होगा इसी दोरान वेक्सिनेशन सेंटर चुनने का भी विकल पाएगा पहचान पत्र में अधार कार्ड या माने फोटो योगत परीचाई पत्र को बैद किया गया है पोटल पर सेंटर चुनने के बाद सुब्धान उसा स्लोट का चुनाओ किया जा सकता है जिसमें स्लोट आए उसमें संबंदित सेंटर पर जाकर वेक्सिनेशन कराया जा सकता है हलाकि छूट और स्पोर्टर इस्टेशन की भी है बस अपनी फोटो पाचान पत्र बच्चों को ले जाना होगा 12-14 वर्ष के बच्चों को भी बड़ों की तरह नेडल वाले इंजेक्शन सुने तसमनों 5 एमल वैक्सिन लगाई जाएगी कॉर्प वैक्स नई वैक्सिन है इमर्जेंसी में भारत सरकार ने इस नई वैक्सिन को 12-14 वर्ष के बच्चों के लिए मंजूरी दी है बाइलोजिकल एलिमिटेड हैदराबाद में त्यार होई वैक्सिन को लेकर गैडलाइन आई है इसके मुताबिक बड़ों की तरह कॉर्व वैक्स की डोज भी 28 दिनों के अंतराल पर लगाई जाएगी स्वास तभी भाग के अधिकारियों को प्रसक्षण में बताया गया है कि को वैक्सिन और कोवी सेल्ड की तरह कॉर्व वैक्स बेर निडल वाले इंजेक्शन से बच्चों के दाहिने हाथ के बाजू में सुन्ने दसमलो पांच एमेल दी जाएगी पतना के जीला प्रतिरक्षण पतादिकारी डॉक्टर एसपी बिनायका कहना है कि वैक्सिन पूरी तरह से टेस्टेड है और बच्चों के लिए क्रोणा की लडाई में बड़ा हत्यार बनेगी यह करोणा की भले ही नई वैक्सिन है लेकिन इसे बड़ी वैक्सिन कमपणी ने बनाया है को वैक्सिन और कोवी सिल्ड के तरह सब वैक्सिन है जिसे से निडिल से ही दी जाएगी डॉक्टर बिनायक का कहना है कि इंजेक्शन लगाने के बाद भी इससे दर्द नहीं होगा निडिल पतली होगी और प्रसिक्षर में वैक्शनेटरों को ऐसा ट्रेंड किया जाएगा जिसे से जरा भी दर्द नहीं होगा तो फिलाल इस खबर में इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद